नमस्कार स्वागत है आप सभी का जनसत्य नीज़ पर मैं हूँ आपके साथ हनु सिंग कुरोना के कहर के बावजू देश आगे बढ़ने के लिए तैयार है इसी के मद्दे नसर ग्रीह मंद्राले ने अनलॉक 3 के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिये हैं नई गाइडलाइन में रात की दोरान लोगों की आवजराही पर प्रतिवन हटा दिया गया है नए दिशा निर्देशों की मताबिक योग संस्थानों और व्यायाम शालाओं को 5 अगस 2020 से खोलनी की अनुमती होगी हलाकि जोरान सरकार की ओर से समाचिक दूरी समेथ अन्य दिशा निर्देशों का सकती से पालन करना होगा आईए जानते हैं अनलॉक 3 में क्या मिली है राहते और किन पर जारी रहें की पाबंदिया कोरोना के बढ़ते मामलों की बावजूद देश अब अनलॉक फेज के एक्स्टेंशन के साथ आगे बढ़ेगा कुछ प्रतिबंधों के बावजूद अनलॉक 3 में कुछ छूट की खोशना भी कर दी गई है हाला की स्कूल, कॉलेज और अन्य शिक्षन संस्थान 31 अगस 2020 तक बंद रहेंगे मेट्रो डेल, सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल, थेटर, बार, ओडिटोरियम, एंटेटेन्मेंट पार्क बंद रहेंगे समाजिक, धार्मेक, राजनेतिक, सांस्कृतिक मनुरंजन से जुड़े आयोजनों, रैलियों और कारिक्रमों पर पाबंदी रहेंगी अनलॉक 3 में जिन शेत्रों में छूट की घुषना की गई है उस गाइडलाइन के मुताबिक रात्री कालीन कर्प्यू को हटा दिया गया है अब रात में अवगमन पर पाबंदी नहीं रहेगी पांच अगस से योग संसान जिम खोलने की दी गई मन्जूरी हालाकि इस दोरान समाजिक दूरी समेथ दूसरे एहतियात का पालन भी करना होगा स्वतंत्रता दिवस के कारिक्रम को सोशल डिस्टेंसिंग और स्वास्थे प्रोटोकॉल के पालन के साथ इजासत दी गई है स्वास्थे मंत्राली की तरफ से 21 जुलाई को जारी दिशा निर्देशु का पालन करना होगा इस बार भी बंदे मात्रा मिशन के देहत इंटरनाशनल एर ट्रेवल को मंजूरी दी गई सरकार की ओर से विशेश्ट विमानों के आवगमन को मंजूरी दी गई इसके साथ ही कुछ नियमों का पालन करना जरूरी होगा सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनना अनिवार्य होगा वैवाही कारेक्रमों में 50 से ज़्यादा लोगों को जमा होने की इजाज़त नहीं होगी अंतिम संसकार में 20 लोगों से ज्यादा के शामिल होने पर पाबंदी रहेगी साखजनिक जगों पर पान गुट का तंबाकू खाना प्रतिबंदित होगा सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखने के लिए दुकानों के सामने प्रयाप्त सामाजिक दूरी बनाए रखनी होगी पहले की तरह इस बार भी 65 साल से ज्यादा उम्र के बुसुर्ग गंभीर बिमारियों से जूट रहे लोग गरवती महलाओं और 10 साल से कम उम्र के बच्चों को घर में रहने की सलहा दे गई है ये लोग बहुत जरूरी होने ये स्वास्ते समस्या पर ही घर से बाहर जा सकते हैं कंटेन्मेंट जोन में 31 जुलाई तक सक्त लॉकडाउन रहेगा हाला कि इस दौरान सामान के लाने ले जाने पर कोई रोक नहीं रहेगी जरूरी सेवाओं को मनजूरी दी जाएगी इस से जुड़े लोगों की आवजाही पर रोक नहीं रहेगी इसके लिए अलग से ई-पर्विट या इजाजत लेने की कोई जरूरत नहीं है राज्य सरकार कंटेन्मेंट जोन का निर्धारन करेंगी और इन इलाकों की जानकारी वेबसाइट पर सार्जनिक की जाएगी राज्य सरकारे परिस्तितियों के आधार पर इन इलाकों के बाहर कुछ गतिविधियों पर रोक लगा सकती है Bureau Report जनसत्य News चम्छोम्टेast्पाम